नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में 17 नवंबर पर टिकी सबकी निगाहें, सीएम से ईडी की पूछताछ। साहिबगंज में अवैध खनन से जुड़े मामले को लेकर प्रवर्तन निदेशालय में गुरुवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पेशी है। ईडी ने दूसरी बार समन भेजकर पूछताछ के लिए ऑफिस आने को कहा है। इससे पहले ईडी के समक्ष तीन नवंबर को पेश होने को लेकर मुख्यमंत्री को समन भेजा गया था, लेकिन अपनी व्यस्त कार्यक्रम और विधि विशेषज्ञों से परामर्श लेने का हवाला देकर तीन सप्ताह का समय मांगा था। इसके बाद 9 नवंबर को ईडी ने दूसरी बार समन भेजकर 17 नवंबर पेश होने का निर्देश दिया है। इस पर मुख्यमंत्री की ओर से 16 नवंबर को पेश होने की अनुमति मांगी गई थी, जिसे ईडी ने नामंजूर करते हुए 17 नवंबर को पेश होने को कहा है। बता दें, अब 17 नवंबर को मुख्यमंत्री के ईडी ऑफिस आने को लेकर सबकी निगाहें टिकी हुई है। वर्तमान राजनीतिक हालात को देखते हुए बुधवार को सीएम आवास में यूपीए विधायकों की बैठक हुई। इस बैठक में वर्तमान राजनीतिक हालात पर चर्चा करते हुए गुरुवार की सुबह एक बार फिर यूपीए विधायकों को जुटने को कहा गया है। Jharkhand में ठंड पड़ने लगी है। मौसम केंद्र ने कहा है कि आने वाले दिनों में तापमान तीन से चार डिग्री तक की गिरावट दर्ज की जाएगी। Ranchi स्थित मौसम केंद्र ने ताज़ा मौसम पूर्वानुमान में कहा है कि अगले तीन से चार दिनों के बाद तापमान में गिरावट का दौर शुरू होगा। धीरे धीरे तापमान तीन से चार डिग्री तक गिर सकता है। इसके साथ ही ठंड भी बढ़ने लगेगी। केंद्र ने यह भी कहा है कि राज्य में अगले पाँच दिनों तक अधिकतम तापमान में किसी बदलाव के आसार नहीं दिख रहे हैं। इस दौरान सुबह में कोहरा छाया रहेगा। इसके बाद दिन में आसमान साफ हो जाएगा, मौसम शुष्क रहेगा। राजधानी Ranchi में अधिकतम तापमान 26 डिग्री सेल्सियस तक गिर सकता है, जबकि न्यूनतम तापमान में 11 डिग्री सेल्सियस तक गिर जाने का अनुमान है। हेमंत सोरेन के लिए ईडी ने 200 से अधिक सवाल किए तैयार। Jharkhand के cm Hemant सोरेन से 17 नवंबर को ईडी के सवालों का सामना करेंगे। जानकारी के अनुसार ईडी ने अवैध खनन मामले में सीएम से पूछताछ के लिए करीब 200 सवाल तैयार किए हैं, जिसका जवाब cm Hemant सोरेन को देना होगा। बता दें, cm Hemant सोरेन से Ranchi के ईडी जोनल ऑफिस में गुरुवार 17 नवंबर को पूछताछ होगी। सीएम से पूछताछ के लिए ईडी मुख्यालय से ज्वाइंट डायरेक्टर समेत तीन अधिकारियों की टीम Ranchi पहुंच चुकी है। ईडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से पूछताछ के लिए तकरीबन 200 सवालों की एक सूची तैयार की है। ईडी ने 3 नवंबर को पूछताछ के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को समन किया था, लेकिन तब मुख्यमंत्री ने तीन हफ्ते का वक्त मांगा था। बाद में दोबारा मुख्यमंत्री को समन कर 17 नवंबर को हाजिर होने को कहा गया था। Jharkhand में दो से अधिक संतान वाले लोग नहीं लड़ सकेंगे नगर निकाय चुनाव। Jharkhand के नगर निकायों के होने वाले चुनाव में दो से अधिक संतानों वाले लोग प्रत्याशी नहीं बन सकेंगे। निकाय चुनाव के प्रत्याशी के आखिरी संतान का जन्म 9 फरवरी 2013 के बाद हुआ हो। Jharkhand नगरपालिका अधिनियम 2011 के अनुसार राज्य निर्वाचन आयोग ने इससे संबंधी आदेश जारी कर दिया है। राज्य के सभी उनचास नगर निकायों के चुनाव की घोषणा अगले कुछ दिनों में होने वाली है। राज्य निर्वाचन आयोग ने इसकी तैयारी पूरी कर ली है।
बता दें, तीन से अधिक संतान की स्थिति में चुनाव लड़ने की अयोग्यता से संबंधित नियम को लेकर आयोग की ओर से जारी आदेश की प्रति राज्य के सभी जिला के उपायुक्तों को भेजकर उन्हें इसका पालन सुनिश्चित कराने का आदेश दिया है। बताया गया है कि नगरपालिका अधिनियम का यह प्रावधान पाँच फरवरी 2012 से लागू हुआ है। जमशेदपुर में आधी रात को निजी होटल की चार मंजिला इमारत पीछे झुकी। Jharkhand के जमशेदपुर के एनएच तैंतीस पारडीह स्थित सिटी इन होटल के कैंपस में बनी चार मंजिला बिल्डिंग बीती रात नौ बजे तीन फीट पीछे की तरफ झुक गई। बिल्डिंग झुकने पर वहां तीस कमरों में ठहरे 250 छात्रों में भगदड़ मच गई, शोरगुल होने लगा और अपने अपने हाथों में कंबल, तकिया व अन्य सामान लेकर बिल्डिंग से बाहर भागने लगे। बिल्डिंग गिरने की भय से आसपास के एरिया में अफरा तफरी मच गई। रह रहकर आधे एक घंटे पर बिल्डिंग के पिलर और दीवार क्रेन होने की आवाज़ सुनाई पड़ने लगी और प्लास्टर टूट टूट कर गिरने लगा। इस घटना की आवाज़ सुनकर बिल्डिंग के आसपास के लोग भयभीत हैं। जानकारी के अनुसार बिल्डिंग में दीनदयाल उपाध्याय कौशल केंद्र संचालित है और जहां कई ग्रामीण छात्र ठहर कर प्रशिक्षण लेते हैं। बीएड प्रवेश परीक्षा का परिणाम जारी। Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद ने Jharkhand के सरकारी एवं गैर सरकारी बीएड संस्थानों में 2022-24 सत्र के लिए नामांकन को लेकर आयोजित प्रवेश परीक्षा का परिणाम बुधवार को जारी कर दिया। यह परीक्षा 23 अक्टूबर को Ranchi, धनबाद, जमशेदपुर, बोकारो, dumka तथा पलामू के परीक्षा केंद्र पर आयोजित की गई थी। पार्षद द्वारा जारी परिणाम में Kundan Kumar common merit list में पहले स्थान पर रहे हैं। इसके बाद टॉप पाँच अभ्यर्थी में दूसरे से पाँचवें स्थान पर क्रमशः सदमान अली, गौतम कुमार, रवि शेखर तथा महमूद उल हसन रहे हैं। बता दें कि राज्य सरकार ने इस वर्ष बीएड संस्थानों में 2022-24 सत्र के लिए नामांकन प्रवेश परीक्षा के माध्यम से लेने का निर्णय लिया था। पार्षद ने 26 अप्रैल को ही बीएड में नामांकन को लेकर विज्ञापन जारी कर आवेदन मंगाए थे। cm Hemant के आवास में यूपीए विधायकों ने की चर्चा। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आवास पर यूपीए विधायकों की बैठक बुधवार की देर शाम खत्म हो गई। इस बैठक में विपक्ष की साजिश को करारा जवाब देने और वर्तमान राजनीतिक हालात पर चर्चा हुई। बैठक खत्म होने के बाद पत्रकारों से बात करते हुए Jharkhand कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि 17 नवंबर को लेकर इस बैठक में कोई रणनीति नहीं बनाई है। ईडी के समक्ष पेश होने के मामले में मुख्यमंत्री को फैसला लेना है कि उन्हें जाना है या नहीं। वहीं गुरुवार को एक बार फिर यूपीए विधायकों के सुबह ग्यारह बजे एक साथ जुटने की बात कही है। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि वर्तमान सरकार को जिस तरह से विपक्ष अपदस्थ करने की कोशिश में लगा है, उसको लेकर लगातार नजर रखी जा रही है। उन्होंने कहा है कि किसी कीमत में जनता के जनमत को बर्बाद होने नहीं देंगे।
Jharkhand में विद्यालय स्वास्थ्य अभियान शुरू। राज्य के स्कूली विद्यार्थियों को बेहतर स्वास्थ्य मुहैया कराने के लिए स्कूली स्तर पर विशेष जांच अभियान शुरू किया गया है। इसमें सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त विद्यालयों के कक्षा छः से बारह तक के विद्यार्थी चिन्हित किए गए हैं। स्वास्थ्य विभाग ने इसके लिए इक्कीस लाख चौरानवे हज़ार एक सौ छः किशोर किशोरियों को चिन्हित किया है, जिसमें दस लाख पंद्रह हज़ार चार सौ सात किशोर और ग्यारह लाख अठहत्तर हज़ार छः सौ निन्यानवे किशोरी शामिल हैं। अभियान को संचालित करने के लिए डीसी और सिविल सर्जन को जिम्मेदारी दी गई है। इससे संबंधित निर्देश स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने सोमवार को दिया है। सरकार को हटाने की साजिश सफल नहीं होने देंगे cm Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि Jharkhand में सरकार वही चला सकता है जो आदिवासी मूलवासी की भावना को समझता हो। उन्होंने कहा है कि आज कुछ षड्यंत्रकारी पनडुब्बी पानी से निकलने का प्रयास कर रहे हैं। वर्तमान सरकार को सत्ता से बेदखल करने के प्रयास में विरोधी लगे हैं, लेकिन आप डटे रहे और मेरे साथ खड़े रहे, यह साजिश भी सफल नहीं होने देंगे। वह सबको एक एक कर देख लेंगे। ये बातें सीएम ने अपने आवास पर भाजपा और विभिन्न दलों से झामुमो में शामिल होने आए कार्यकर्ता से कही। सीएम ने कहा है कि यदि सत्ता में रहे तो आदिवासी मूलवासी गरीब दलितों को मजबूत कर देंगे। समय आ गया है कि आदिवासी मूलवासी एकजुट होकर एक छत के नीचे आ जाएं। शिक्षक संघ उन्नीस को मुख्यमंत्री आवास घेरेगा। अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ के राज्य कार्यकारिणी की ऑनलाइन बैठक बुधवार को प्रदेशाध्यक्ष बृजेंद्र चौबे की अध्यक्षता में हुई। बैठक में आंदोलन को तेज करके उन्नीस नवंबर को मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने का निर्णय लिया गया। चौबे ने बताया कि सीएम आवास घेराव के लिए प्रखंडवार, जिलावार व प्रमंडलवार शिक्षक Ranchi आएंगे। शिक्षक रेल और सड़क दोनों मार्गों से पहुंचेंगे। उन्होंने कहा है कि बैठक में राज्य के सभी जिलों के शिक्षक प्रतिनिधियों ने सरकार और शिक्षा विभाग के अधिकारियों के रवैया पर आक्रोश जताया। भाजपा ओबीसी मोर्चा ने फूका राज्य सरकार का पुतला। भाजपा ओबीसी मोर्चा जिला अध्यक्ष राजीव महतो के नेतृत्व में बुधवार को शहर के मुख्य चौराहे नेताजी चौक पर राज्य सरकार के आरक्षण नीति के विरोध में मशाल जुलूस का आयोजन किया गया। इस दौरान जिला अध्यक्ष राजीव महतो ने कहा कि नगर निकाय निर्वाचन निकट है, राज्य सरकार आरक्षण को धरातल पर नहीं हवाबाजी कार्य करने का काम किया है। जिला महामंत्री अमित कुमार महतो ने कहा है कि ऐसी कुनीति के खिलाफ मशाल जुलूस निकाला जा रहा है, लेकिन इस पर विचार नहीं किया गया तो आगे भी व्यापक रूप से विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। उन्नीस नवंबर को वायुसेना में अग्निवीर के तहत भर्ती कैंप। जिला नियोजनालय की ओर से उन्नीस नवंबर को वायुसेना में अग्निवीर के तहत भर्ती कैंप के लिए कैरियर मेला का आयोजन किया जाएगा। इस दौरान पहली बार युवतियों को भी वायुसेना में कैरियर बनाने का अवसर मिलेगा। इसके लिए जिला नियोजनालय में वायुसेना के अधिकारियों द्वारा भर्ती हेतु काउंसलिंग की जाएगी। कैरियर मेला सह रजिस्ट्रेशन कैंप का आयोजन सुबह दस बजे से किया जाएगा।
इनके लिए शैक्षणिक योग्यता टेंथ प्लस टू या समकक्ष किसी भी विषय में होनी चाहिए। साथ ही उम्मीदवार की जन्मतिथि 27 जून 2002 से 27 दिसंबर 2005 के बीच होनी चाहिए। इच्छुक अभ्यर्थी समय से पहले अपना रजिस्ट्रेशन करा ले और इस करियर मेला में आकर अवसर का लाभ उठाएं। ईडी के सामने पेशी से पहले आदिवासी कार्ड खेल गरजे cm Hemant. झारखंड की सियासत एक बार फिर तेज हो गई है। दरअसल अवैध खनन मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ईडी ने पूछताछ के लिए बुलाया है। इससे पहले Ranchi में यूपीए विधायकों की बैठक बुलाई गई। सभी विधायकों को Ranchi में ही रहने का निर्देश दिया गया है। इसके पहले cm Hemant सोरेन ने कहा है कि आपको तय करना है कि इस राज्य में षड्यंत्रकारियों का राज चलेगा या यहाँ के आदिवासियों का। हमें सत्ता से बेदखल करने के लिए ये लोग लगे हुए हैं। इन्हें पता है कि अगर मैं पाँच साल यहाँ टिक गया तो आदिवासियों को मजबूत कर दूंगा। जो लोग बाहर से आकर यहाँ राजनीति करते हैं उन्हें बाहर कर दूंगा। Ranchi में जुटने लगे जेएमएम कार्यकर्ता, बीजेपी पर बोला हमला। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से Ranchi स्थित ईडी दफ्तर में पूछताछ होनी है। इसे लेकर राजधानी Ranchi में सियासत हलचल तेज है। एक ओर जहां सत्तारूढ़ झामुमो और कांग्रेस विधायक दल की अलग अलग बैठक है, तो वहीं दूसरी ओर झामुमो कार्यकर्ता ने अपने अपने स्तर से प्रदर्शन की तैयारी की है। मुख्यमंत्री से 17 नवंबर पूछताछ होनी है, लेकिन इसके एक दिन पहले ही Ranchi के ऐतिहासिक मोराबादी मैदान में झामुमो कार्यकर्ताओं का जुटान शुरू हो गया है। इसे राजनीतिक दबाव बनाने के नजरिए से देखा जा रहा है। बीजेपी छोड़ जेएमएम में शामिल हुए पूर्व विधायक जयप्रकाश वर्मा। गिरिडीह जिला अंतर्गत गांडेय विधानसभा से बीजेपी के पूर्व विधायक जयप्रकाश वर्मा बुधवार को Jharkhand मुक्ति मोर्चा में शामिल हो गए हैं। 2005 में गांडेय विधानसभा से बीजेपी के विधायक बने श्री वर्मा अपने कई समर्थकों के साथ जेएमएम में शामिल हुए। जेएमएम में शामिल होने पर cm Hemant सोरेन ने उनका स्वागत किया। मुख्यमंत्री आवास में काफ़ी संख्या में अपने समर्थकों के बीच पूर्व विधायक जयप्रकाश वर्मा जेएमएम में शामिल हुए। इस मौके पर सीएम श्री सोरेन ने स्वागत करते हुए कहा है कि वर्तमान सरकार के कार्य का नतीजा है कि विपक्ष से लोगों का मोह भंग हो रहा है। यही कारण है कि काफ़ी संख्या में कार्यकर्ता दूसरी पार्टी को छोड़ जेएमएम में शामिल हो रहे हैं। गुमला में ईट भट्टे की दीवार गिरने से तीन की मौत, कई घायल। गुमला जिले से पचासी किलोमीटर दूर स्थित डुमरी प्रखंड के हुटाप गांव में सीताराम साहू के ईट भट्टा बुधवार की शाम को ध्वस्त हो गया। इससे ईट में दबने से तीन मजदूरों की मौत हो गई, जबकि कई मजदूर घायल हो गए। हालांकि घायलों की स्थिति ठीक है। मृतकों में चंदावल गांव के विजय मुंडा, हुटाप गांव की अनीता देवी और हुटाप गांव की हीरामुनी कुमारी शामिल हैं। कमलदेव गिरी के परिवार वालों से मिले रघुवर दास। पश्चिमी सिंहभूम के चक्रधरपुर में गिरिराज सेना के प्रमुख कमलदेव गिरी हत्याकांड के पांचवें दिन बुधवार को भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास चक्रधरपुर पहुंचे। इस दौरान उन्होंने चंदमारी स्थित कमलदेव गिरी के आवास पहुंचकर उनके परिवार वालों से मुलाकात किया। कमलदेव के पिता महादेवनंद गिरी ने पिछले दो साल से हो रहे अत्याचार और घटना की जानकारी पूर्व सीएम को दी।
इस पर पूर्व सीएम श्री दास ने परिवार वालों को न्याय दिलाने का आश्वासन दिया है। विधानसभा चुनाव में राजद का टिकट के लिए चालीस हजार सदस्य होना चाहिए। Jharkhand राजद के नेताओं ने बुधवार को बाईपास रोड स्थित पार्टी के प्रदेश कार्यालय में सभी जिला अध्यक्षों के साथ बैठक कर सदस्यता अभियान की समीक्षा की। पार्टी के प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष संजय सिंह यादव की अध्यक्षता में आयोजित इस बैठक में सभी जिला अध्यक्षों को यह कहा गया है कि जिन्हें विधानसभा चुनाव लड़ना है, वे प्रत्येक विधानसभा में चालीस हजार सदस्य बनाएं। बैठक में तय हुआ है कि नगर निगम, नगर निकाय चुनाव में राजद का प्रतिनिधित्व अधिक से अधिक कराने का लक्ष्य दिया गया है। बेरमो की बेटी अंकिता ने जीता मिस इंडिया चार्मिंग फेस 2022 का खिताब। बेरमो की अंकिता ने मॉडलिंग की दुनिया में नई पहचान बनाई है। राष्ट्रीय स्तर पर हुई प्रतियोगिता में Miss India charming face tourism 2022 का खिताब जीता है। गोवा में आयोजित होने वाली इस प्रतियोगिता में देश भर से लगभग 50 प्रतिभागी पहुंचे थे। ये सभी प्रतिभागी अपने राज्य की टॉप थ्री प्रतिभागियों में शुमार थी। इन्हें परास्त कर अंकिता ने यह खिताब जीत सबको चौंका दिया है। बेहद ही छोटे से शहर फुसरो की रहने वाली अंकिता की सफलता युवाओं के लिए प्रेरणा स्रोत है। साहेबगंज में बनेगा एयरपोर्ट। बोरिया अंचल के देवपहाड़ में प्रस्तावित एयरपोर्ट के लिए भूमि का जायजा लेने के लिए बुधवार को उच्च स्तरीय टीम यहां पहुंची। इसमें भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के पदाधिकारी, Jharkhand सरकार के नागर विमानन विभाग के निदेशक कैप्टन एस के सिन्हा, मुख्यमंत्री के सलाहकार कैप्टन अजय श्रीवास्तव आदि शामिल थे। सभी अधिकारी मंगलवार की रात यहां पहुंचे। सुबह में कलेक्ट्रेट में उपायुक्त रामनिवास यादव के साथ बैठक की और चिन्हित जमीन के बारे में विस्तार से जानकारी ली। इसके बाद उपायुक्त रामनिवास यादव के साथ सभी अधिकारी देव पहाड़ पहुंचे। डीसी के साथ डीएफओ मनीष तिवारी भी शामिल थे। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.